नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बिहार समाचार में। तो चलिए बिहार की 10 प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं। तो खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार में दो से अधिक बच्चे वाले नहीं लड़ पाएंगे पंचायत चुनाव, नीतीश सरकार का बड़ा ऐलान। सरकारी सेवकों के लिए अच्छी खबर, लॉकडाउन में दफ्तर नहीं आए तो भी मिलेगा जून का पूरा वेतन। बिहार में अब लिपिकों पर कार्रवाई कर सकेंगे एसपी, पुलिस हेडक्वार्टर ने जारी किया आदेश। आज से नीट 2021 के लिए करे आवेदन, 12 सितंबर को होगी परीक्षा। नीरज कुमार का राजद सुप्रीमो पर बड़ा हमला, बोले लालू राज में महिलाओं को प्रताड़ित किया गया। मजदूरों से भरी ट्रेनों को टाइम बम से उड़ाने की साजिश, बिहार के सभी प्रमुख स्टेशनों पर बढ़ाई गई चौकसी। बिहार के बाढ़ प्रभावित इलाकों में कैसे होगा मुखिया और सरपंच का चुनाव, इलेक्शन कमीशन ने दिया बूथ सर्वे का निर्देश। पंचायत चुनाव में होगा खास इंतजाम, ग्लव्स पहनकर वोट देंगे मतदाता। अगले तीन दिनों तक बारिश और उमस झेलेगा बिहार। Patna बिहटा रूट पर लगातार दूसरे दिन भी ट्रेन रोककर यात्रियों ने किया हंगामा, जानिए कारण। उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार ने रविवार को जनसंख्या नियंत्रण विधेयक पास किया। बिहार में भी अब जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर सियासत तेज हो गई है। पंचायती राज विभाग के मंत्री सम्राट चौधरी ने एक बड़ा बयान दिया है। मंत्री ने कहा है कि बिहार में ग्राम पंचायत के चुनाव में भी नीतीश सरकार नया नियम बनाने जा रही है। दो से अधिक बच्चे वाले बिहार में ग्राम पंचायत का चुनाव नहीं लड़ सकते हैं। इतना ही नहीं, मंत्री ने यहां तक कह दिया है कि दो से अधिक बच्चे वालों को बिहार सरकार के अन्य योजनाओं और फैसिलिटी से वंचित रखना चाहिए। मंगलवार को बिहार सरकार में पंचायती राज विभाग के मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा है कि बिहार में दो से अधिक बच्चे वालों को नगर निकाय का चुनाव लड़ने का अधिकार नहीं है। बिहार में ये व्यवस्था पहले से लागू है। अब सरकार इस नियम को पंचायतों तक ले जाना चाहती है। पंचायत चुनाव में भी दो से अधिक बच्चे वाले चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। नगर पंचायत की तरह उन्हें ग्राम पंचायत चुनाव भी लड़ने की अनुमति नहीं दी जाएगी। इस पर अभी काम चल रहा है। मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा है कि बिहार ऐसा पहला राज्य है जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस नियम को सबसे पहले लागू किया है। ग्रामीण इलाकों में चूंकि शिक्षा का अभाव है, इसीलिए इस नियम को ग्राम पंचायत के चुनाव में लागू नहीं किया गया, लेकिन अब ग्राम पंचायत में भी इसे लागू किया जाएगा। इतना ही नहीं, मंत्री ने तो ये भी कह दिया है कि बिहार सरकार के अन्य लाभकारी योजनाओं से, फैसिलिटीज से वैसे लोगों को वंचित किया जाए जिनके दो से अधिक बच्चे हैं। बिहार में सरकारी सेवकों के लिए एक अच्छी खबर है। सरकारी कर्मियों को जून महीने का पूरा वेतन दिया जाएगा। ऐसे कर्मचारी जो लॉकडाउन के दौरान दफ्तर में हाजिरी नहीं बना पाए हैं, उन्हें सरकार जून महीने का पूरा वेतन देगी। वित्त विभाग ने सभी विभागों को इसके लिए दिशा निर्देश जारी कर दिया है। आपको बता दें कि जून महीने में सरकारी दफ्तर पचास फीसदी उपस्थिति के साथ खुल रहे थे। सरकार के इस आदेश का फायदा न केवल नियमित कर्मियों को मिलेगा, बल्कि संविदा पर कार्यरत और एजेंसी के माध्यम से काम करने वाले कर्मचारी भी इसके दायरे में आएंगे। वित्त विभाग ने सभी विभागों के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सभी प्रमंडलीय आयुक्त, जिलों के डीएम और कोषागार पदाधिकारियों को निर्देश जारी किया है। 15 जून से लेकर 6 जुलाई के बीच सरकारी कार्यालय 50% उपस्थिति के साथ खोलने का फैसला किया गया था। इसके पहले बिहार में पूरी तरह से लॉकडाउन की स्थिति बनी हुई थी। बिहार में अब जिलों में तैनात बिहार पुलिस क्षेत्रीय लिपिकीय संवर्ग के कर्मियों के निलंबन और लघु दंड देने का अधिकार अब जिलों में तैनात एसपी स्तर के अधिकारी के पास होगा। यदि किसी कर्मी को सस्पेंड किया जाता है तो वैसी परिस्थिति में निलंबन कर्मी का मुख्यालय उसका पदस्थापन कार्यालय ही रहेगा और उसे जीवन निर्वाह भत्ता का भुगतान वहीं से मिलेगा। बिहार पुलिस हेडक्वार्टर और कार्मिक एवं कल्याण प्रभाग की ओर से इस संबंध में आदेश जारी किया गया है। आदेश में कहा गया है कि बिहार सरकारी सेवक नियमावली 2005 के नियम के तहत पुलिस क्षेत्रीय लिपिकीय संवर्ग के कर्मियों के विरुद्ध जिस कार्यालय से पदस्थापित है उस कार्यालय के आरोप के लिए सही कारण रहने पर पुलिस अधीक्षक कोटि के पदाधिकारी को ही अनुशासनिक प्राधिकार के रूप प्राधिकृत किया जाता है। यानी कि अब लिपिकीय संवर्ग कर्मियों पर अनुशासनिक कार्रवाई एसपी कर सकते हैं। नीट 2021 के लिए आवेदन की प्रक्रिया आज से शुरू कर दी जाएगी। मेडिकल प्रवेश परीक्षा यानी कि नीट का आयोजन 12 सितंबर को होगा। इसके लिए छात्र मंगलवार की शाम 5 बजे से N T A NEET dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। नीट की परीक्षा पहले 1 अगस्त को होनी थी। सीबीएसई का रिजल्ट नहीं आने और कोविड की वजह से परीक्षा की तारीख आगे बढ़ाई गई है। नीट 2021 में बिहार से तकरीबन अस्सी हजार के करीब छात्र शामिल होते हैं। अब तक नीट में बिहार के छात्रों का प्रदर्शन अच्छा रहा है। बिहार में मेडिकल के करीब 1350 सीटें हैं। बिहार सरकार के पूर्व मंत्री और जेडीयू एमएलसी नीरज कुमार ने लालूवाद से जुड़ा आठवां सवाल पूछा है। नीरज कुमार ने राजद सुप्रीमो पर बड़ा हमला करते हुए उन पर आरोप लगाया है कि लालू राज में महिलाओं को प्रताड़ना का शिकार होना पड़ा था। उन्होंने कहा है कि राबड़ी देवी बिहार की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी, लेकिन महिला होने के बावजूद भी प्रदेश की महिलाओं को दुर्दशा नहीं समझ पाई या फिर जातिवादी राजनीति आरजेडी को इतना भा गया कि आधी आबादी के दर्द के साथ अन्याय करते रह गई। उन्होंने कहा है कि ये प्रदेश की महिलाओं के साथ अन्याय ही था। जब 2005 में नीतीश कुमार सरकार में आए तो महिलाओं की हालत दयनीय थी। तथाकथित लालूवाद वाले सामाजिक बदलाव के स्वघोषित पुरोधाओं ने सामाजिक बदलाव के नाम पर प्रदेश में सामाजिक समरसता, शांति, जातिवाद और एक दूसरे के लिए वैमनस्य बढ़ाने के अलावा और कुछ नहीं किया है। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार महिलाओं के मामले में सामाजिक मौन परिवर्तन के वाहक हैं। नीतीश कुमार महिलाओं के उत्थान के लिए कई साहसी कदम उठाते हुए सात निश्चय पार्ट वन में आरक्षित रोजगार, महिलाओं का अधिकार एवं सात निश्चय पार्ट टू में सशक्त महिला सक्षम महिला जैसे संकल्प के साथ सक्षम बिहार और बिहार को आगे बढ़ाने की दिशा में कार्य कर रहे हैं।
Bihar में मजदूरों से भरी ट्रेनों को टाइम बम से उड़ाने की आईएसआई साजिश रच रहा है। इसकी सूचना मिलने के बाद Bihar के सभी रेलवे स्टेशनों पर चौकसी बढ़ा दी गई है। सूत्रों का कहना है कि आईएसआई उन ट्रेनों को अपना निशाना बनाना चाह रहा है जिसमें बड़ी संख्या में मजदूर सफर कर रहे हों, ताकि जानमाल का ज्यादा नुकसान हो। ट्रेनों में टाइमर के जरिए बम लगाने और ब्लास्ट की आईएसआई साजिश रच रहा है। सूचना मिलने के बाद रेलवे प्रशासन ने अपनी चौकसी बढ़ा दी है। संदिग्ध लोगों, लावारिस वस्तुओं पर नजर रखी जा रही है। इसके साथ ही संदिग्ध वाहन और लोगों पर पैनी नजर रखी जा रही है। Bihar में अगस्त सितंबर में संभावित पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई है। ईवीएम लाने के लिए टीम राजस्थान के लिए रवाना हो गई है। वहीं बैलेट चुनाव के लिए मतपेटी के रंग रंगोन को लेकर टेंडर की प्रक्रिया चल रही है। वहीं दूसरी ओर बाढ़ प्रभावित इलाके में चुनाव को लेकर प्लान तैयार किया जा रहा है। राज्य निर्वाचन आयोग ने बाढ़ प्रभावित इलाके में विशेष तैयारी के लिए कहा है। ऐसे जगहों पर बूथ को लेकर सर्वे होगा। दरअसल बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों की पंचायतों से पूरी तरह पानी निकालने की संभावना कम है। पंचायत के मतदाता भी बाढ़ राहत शिविरों में रहते हैं, ऐसे में उनकी चुनाव में भागीदारी कम होगी। पंचायत चुनाव कराने के पूर्व बाढ़ प्रभावित जिलों में जल जमाव वाली पंचायतों की रिपोर्ट मांगी गई है। इस रिपोर्ट के आधार पर चुनाव की तिथि निर्धारित की जाएगी। इसके साथ ही बाढ़ प्रभावित पंचायतों में स्थित मतदान केंद्रों का स्थल निरीक्षण कराया जाएगा। जल जमाव वाले क्षेत्रों में स्थित बूथों में आवश्यकता के अनुसार परिवर्तन भी किया जाएगा। इसके साथ ही ऐसे जगह पर चलंत बूथ और नाव की व्यवस्था होगी। राज्य निर्वाचन आयोग ने सभी जिलों को कोविड 19 महामारी की गाइडलाइन में पंचायत चुनाव कराने का निर्देश दिया है। आयोग ने कहा है कि पंचायत चुनाव में ईवीएम का इस्तेमाल किया जाना है। ऐसे में वोटिंग के समय मतदाताओं को विधानसभा के तर्ज पर ग्लव्स दिया जाएगा। मतदाता ग्लव्स पहनकर मतदान करेंगे। जिला निर्वाचन पदाधिकारी अपने जिले के मतदाताओं की संख्याओं को देखते हुए ग्लव्स का प्रबंधन कर हर बूथ पर रखेंगे। करीब छह करोड़ मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। कोरोना को देखते हुए आयोग ने पंचायत चुनाव के दौरान मतदाताओं के साथ मतदान कर्मियों को मास्क लगाना अनिवार्य कर दिया है। Bihar में अगले तीन दिन हल्की से मध्यम बारिश और उमस के आसार हैं। बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का केंद्र बन रहा है। इसकी वजह से समूचे प्रदेश में उमस से सामान्य से काफी अधिक हो जाएगी। इसी दौरान प्रदेश में कई स्थानों में धूप भी तेज निकलेगी। इसी वजह से तापमान में बढ़ोतरी के आसार हैं। फिलहाल प्रदेश में मानसून सक्रिय है। कई स्थानों पर सामान्य से मध्यम बारिश और कुछ स्थानों पर भारी बारिश हुई है। यह ट्रेंड फिलहाल बना रहेगा। प्रदेश में अब तक 480 मिलीमीटर बारिश दर्ज की जा चुकी है। यह सामान्य से केवल सत्तावन फीसदी अधिक है। इस तरह जुलाई में बारिश जून की तुलना में बेहद कम है।
लोकल ट्रेन बढ़ाने की मांग को लेकर Patna के करीब दानापुर रेलमंडल के बिहटा सदीसोपुर रेलवे स्टेशन के डाउन मेन लाइन पर सोमवार की सुबह दैनिक यात्रियों ने जीरो तीन दो सौ बासठ बक्सर फतुहा Patna में मेमो ट्रेन का वैक्यूम काटकर रेल विभाग के खिलाफ जमकर हंगामा किया। स्टेशन पर अप और डाउन ट्रैक पर दो अलग अलग मेमो ट्रेनों को रोक दिया गया, जिसके कारण नई दिल्ली हावड़ा मेन रेल लाइन पर ट्रेनों का संचालन करीब डेढ़ घंटे तक ठप रहा। यह हंगामा लगातार दूसरे दिन भी किया गया। सोमवार को भी यहां हंगामा किया गया था। हंगामे की खबर पर पहुंची जीआरपीएफ और स्थानीय पुलिस को भी आक्रोशितों के को भाजन का शिकार होना पड़ा। दरअसल यात्रियों की मांग थी कि अनलॉक के बाद सभी कार्यालय खुल चुके हैं, इसके लिए ट्रेन में यात्रियों की संख्या भी बढ़ी है। सुबह में मात्र एक लोकल ट्रेन होने के कारण काफ़ी संख्या में लोगों के ट्रेन में सवार होने से काफ़ी परेशानी होती है। उन्होंने रेलवे प्रशासन से सुबह और शाम में एक एक लोकल ट्रेन शुरू करने की मांग की है। तो आज की सुर्खियों में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।